हलवाई जब बेसन और आटे के या सूजी के दानेदार लड्डू बनाते हैं ना तो उसका सीक्रेट क्या है पता है? दानेदार लड्डू कैसे बनते हैं? ये जो चीनी होती है ना, इसका जो भूरा बनाते हैं, इससे ही बनते हैं। तो अगर आप लड्डू बनाना चाहते हैं घर में तो उसके पहले इस तरह का भूरा बनाकर आप घर पे रख लें और जब आपका मन करे तब लड्डू बनाएं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही दानेदार एकदम हलवाई स्टाइल लड्डू बनकर रेडी होंगे और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, बनाने में बहुत ही आसान है। आपको एक बार में ही बहुत ही अच्छे से समझ आ जाएगा इसे कैसे बनाना है। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसी तरह के ढेर सारे मिठाई की रेसिपीज़ हैं और भी चटपटी और आसान रेसिपीज़ हैं जिसे आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ये जो शक्कर का बूरा है उसे बनाते समय हमें किन किन सावधानी को रखना है। तो उसके लिए हमने यहाँ पर तीन कप चीनी ली है। तीन कप यानी कि 700 ग्राम के लगभग ये चीनी है, एक किलो से थोड़ा कम। और इसमें हम डालेंगे एक कप पानी। पहले मैंने आधा कप पानी डाला और फिर से आधा कप पानी डाला है। तो आप इसी रेशियो से पानी डालिएगा, ना ज़्यादा डालिएगा और ना कम, तो हमारा जो भूरा है ना वो थोड़ा जल्दी भी बनेगा और अच्छा बनेगा। तो इसमें हम इसको पानी डालने के बाद इसे उबाल लेंगे। और अगर आप इससे कम बनाना चाहते हैं तो आप डेढ़ कप चीनी लें तो फिर आधा कप पानी का यूज़ कर लें। इस तरह से मेज़रमेंट आप कर सकते हैं, कम या ज़्यादा जितना बनाना चाहते हैं। बस गैस का फ्लेम आप मीडियम या तेज़ भी रख सकते हैं। बस इसे चलाते जाएं और चीनी को अच्छे से घुल जाने दें। पंद्रह से बीस मिनट आपको इस भूरा को बनाने में लगेगा और जब आपका मन करेगा तब आप लड्डू बना सकेंगे बहुत ही आसानी से। तो बस इसे चलाते जाएं और ये पकता जाएगा और गाढ़ा होता जाएगा। अभी फिर मैं बताऊंगी कि इसको आगे हमें क्या सावधानी रखनी है। जब ये बहुत ही अच्छे से इसमें उबाल आने लगेगी ना तो ऊपर एक परत सी आ जाएगी, तो आप उसे छन्नी की सहायता से निकाल सकते हैं ताकि हमारा बूरा एकदम साफ़ सुथरा बने। अब देखिए ये बहुत हद तक उबलते उबलते एकदम गाढ़ा हो गया है, इसमें बहुत सारा झाग आ गया है। तो आप इस स्टेज में इसमें डाल सकते हैं दो चम्मच देसी घी। तो देसी घी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और बस ये एकदम बहुत ही अच्छे से गाढ़ा हो गया है। देखिए कलछी में अच्छे से लग रहा है, लपेट रहा है अच्छे से कलछी को, तो इसका मतलब ये पक गया है। तो गैस का फ्लेम बंद कर दें और बस इसे चलाते जाएं। जैसे जैसे आप इसे चलाते जाएंगे ये और गाढ़ा होता जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है जैसे ये गाढ़ा हो जाए, कलछी में एकदम चिपकने लगे, तो समझ लीजिएगा कि बस गैस का फ्लेम बंद करना है और इसे चलाते जाना है जब तक ये अच्छे से टाइट ना हो जाए। और ये शक्कर का भूरा इसी तरह से बनाया जाता है, हलवाई भी ऐसे ही बनाते हैं। और इससे ना जो लड्डू बनते हैं, खासकर बेसन के लड्डू, वो इसीलिए दानेदार बहुत अच्छे बनते हैं। तो बस इसे ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद आप इसे छन्नी से छान कर रख सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। इस तरह से तोड़ लीजिए और फिर अच्छे से हाथ से मसल लीजिए और फिर छन्नी से छान लीजिए, जिससे हम आटा चालते हैं। आटा चालने वाली जो चलनी होती है ना, उससे ही छान लें।
और जो बारीक अच्छा सा शक्कर का भूरा निकलेगा, इसे आप डिब्बे में भरकर रख सकते हैं। तो ऊपर अगर जो पार्ट बचे हैं वो जल्दी नहीं पिस रहे हैं तो आप इस तरह से कटोरे की सहायता से दबा लें और फिर अगर उसके बाद भी नहीं हो रहे हैं तो आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पीस लें और सारा का सारा मिक्सचर चाल लें अच्छे से। और इसे चलनी से चालने के बाद प्योर एकदम अच्छा सा शक्कर का बूरा बनकर रेडी हो गया है। तो आप इसे अच्छे से एयर टाइट डिब्बे के अंदर कांच की बरनी में भरकर रख दें और जब आपका मन करे तब आप लड्डू बनाएं। किसी भी टाइम बनाइए, एक महीने तक रखिए इसे, दो महीने तक रखिए, तीन महीने तक रखिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और इससे लड्डू भी बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लाइक कर दीजिएगा। लाइक करना सब भूल जाते हैं और कमेंट पर भी बता सकते हैं कि आपको कैसी लगी ये recipe. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।